StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार, StudyIQ IAS में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. आज हमारे साथ round the table with toppers में एक और ख़ास मेहमान हैं Rohan Kadam, जिन्होंने इस साल यूपीएससी में दो सौ पचानवेवां रैंक हासिल किया है। बहुत बहुत स्वागत है आपका रोहन इस प्रोग्राम में।
धन्यवाद सर।
ठीक है, सबसे पहले जैसे कि हम इस प्रोग्राम में शुरू करते हैं, सबसे पहले मैं आपकी जर्नी के बारे में जानना चाहता हूँ।
सर मैं ओरिजिनली सिंधुदुर्ग महाराष्ट्र से हूँ। मेरी जो पढ़ाई है वो मुंबई में हो चुकी है। पार्ले टेक विद्यालय मराठी मीडियम स्कूल में मेरी दसवीं तक पढ़ाई हुई है। उसके बाद बी ए इकोनॉमिक्स मैंने ग्रेजुएशन में किया है। उसके बाद मैं अभी मास्टर्स कर रहा हूँ इकोनॉमिक्स में ही, और इकोनॉमिक्स ही मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट रहा है।
ठीक है, ये आईएएस की जर्नी या फिर यूपीएससी की जर्नी जो आपने सोची, कब से तैयारी करने का सोचा आपने और कब से स्टार्ट किया?
सर ग्रेजुएशन के वक्त मैंने सोचा कि आ, ये करियर एज अ करियर एक काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है और काफ़ी पोटेंशियल है ये रोल में, और तब से ही मैंने थोड़े इसके बारे में जानना शुरू किया और ग्रेजुएशन के बाद मैंने मेरी पढ़ाई यूपीएससी के लिए शुरू की।
ठीक है, ये कौन सा अटेम्प्ट था आपका?
ये मेरा पांचवा प्रयास था और तीसरा मेंस का प्रयास था और पहला ही इंटरव्यू था।
तो जर्नी थोड़ी सी आपकी ये लंबी रही यूपीएससी वाली।
जी सर।
मैं सबसे पहले आपसे भी ये जानना चाहूँगा कि इस दौरान एक सवाल बार बार स्टूडेंट्स की तरफ से आता है कि पेशेंस को कैसे बना के रखें, धैर्य को कैसे बना के रखें, आपने कैसे अपना मोटिवेशन बनाए रखा?
सर मोटिवेशन दो चीज़ों से होता है, एक तो इंटरनल और दो है एक्सटर्नल। तो इंटरनल जो होता है वो खुद को ही आपको जानना पड़ता है कि आप इसके लिए तैयार हो, और बहुत बार फेल्योर्स के बाद आप नाउमीद हो जाते हो, लेकिन आपको उससे जूझना पड़ता है और ख़ुद को बताना पड़ता है कि अगर ये मिस्टेक्स अगर मैं ना दोहराऊँ तो मेरा हो सकता है आगे जाके सिलेक्शन होगा। और दूसरा जो होता है वो जो फैमिली और फ्रेंड जो होते हैं उनके साथ उनके उनके पास से आपको काफ़ी सपोर्ट मिलता है, और मेरी मेरे साथ भी वैसे ही हुआ था। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये जो फैमिली का सपोर्ट होता है, फ्रेंड्स का सपोर्ट होता है, ये एक टू वे प्रोसेस होता है। आपको उनको एक हौसला दिलाना पड़ता है, आपको एक कॉन्फिडेंस देना पड़ता है कि मेरा प्रयास काफ़ी जेन्युइन है, मैं काफ़ी मेहनत से शिद्दत से चाहता हूँ ये करना और मैं मेहनत लगन से कर रहा हूँ। तो जब आप मेहनत करते हुए आपको वो देखते हैं तभी वो आपको अनकंडीशनल सपोर्ट दे देते हैं। तो मुझे लगता है कि जब ये दोनों चीज़ें मिलके आती है तभी जाके एक मोटिवेशन बना रहता है सर।
तो आपने अभी जो बताया कि अपनी कमियों को पहचानना और उस फेलियर की वजहों को पहचानना, ये अपने आप में बड़ा टफ टास्क होता है।
जी।
एक एक ऐसा रेस है जिसमें आपको कभी पता नहीं चल पाता या खुद को एनालाइज नहीं कर पाते।
जी सर।
कभी आपने एनालाइज किया कौन सी वैसी कमियां दिखी जिनको आपने जिनसे ओवरकम के करके और फाइनली रिजल्ट दिया?
सर जैसे पहले प्रयास में मेरा Prelims नहीं हुआ था, तो Prelims के बारे में मैंने देखा, थोड़ा असेस किया कि क्या गलतियाँ हुई। तब मैंने पास्ट ईयर क्वेश्चंस को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दिया था, तो मैंने पास्ट ईयर क्वेश्चंस अच्छे से सॉल्व करना शुरू किया। उसके बाद मैंने मॉक टेस्ट काफ़ी कम लिखे थे शुरू में, तो मॉक टेस्ट में सौ के करीब मॉक टेस्ट लिखता था। उससे एक एक टेस्ट को असेस करता था कि वहाँ पे मैंने क्या लॉजिक इस्तेमाल किया, मेरे कितने करेक्ट है, मेरे कितने इनकरेक्ट आए। उससे एक खुद का एक एक्यूरेसी समझ समझ को समझने को आता है। तो वो समझ के मैंने Prelims का प्रयास अगले प्रयास में मैंने जब Prelims क्लियर किया तब मैंने देखा कि ये जो असेसमेंट था वो काफ़ी सही था। उसके बाद मैंने इकोनॉमिक्स ऑप्शनल मेरा था, तो इकोनॉमिक्स ऑप्शनल में शुरू में मुझे कम मार्क्स थे, लेकिन बाद में जाके मैंने उसमें भी इम्प्रूव किया, जीएस में भी इम्प्रूव किया। तो वही है सर, जो गैप्स आपको प्रिपरेशन के दौरान शायद दिख नहीं पाते, लेकिन वो मार्क्स जब आते हैं तब आपको समझ में आता है कि इसमें काफ़ी आप कमी थी, तो उसमें इम्प्रूव करके आ, मैंने आगे जाके अगला प्रयास दिया।
ये जितने पोर्शंस आप बता रहे हैं उन एक एक पर अगर चर्चा करें, जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ये अपने आप में कितना इम्पोर्टेंट है?
प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, इसकी दो वजह है। पहली वजह तो यह है कि सर यूपीएससी का जो सिलेबस है, Prelims हो या मेंस हो, वो एक इंडिकेटिव लिस्ट की तरह है, और अगर आपको यूपीएससी को सिलेबस को जानना है तो आपको जो सिलेबस दे रखा है उसके साथ साथ पास्ट ईयर क्वेश्चंस को भी देखना पड़ेगा, तभी जाके आपको एक एग्जॉस्टिव फ्रेमवर्क मिलेगा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बन रहे हैं। इसीलिए आ, मुझे लगता है कि पास्ट ईयर क्वेश्चंस की अहमियत काफ़ी है। दूसरी बात है कि क्वेश्चन पूछने का जो एक नज़रिया जो होता है या पर्सपेक्टिव जो होता है वो आपको पास्ट ईयर क्वेश्चंस को देख के ही समझ में आता है। इसलिए मुझे लगता है कि पास्ट ईयर क्वेश्चंस की काफ़ी अहमियत है सर।
पिछले दो साल से Prelims की का जो ट्रेंड दिख रहा है वो बहुत ज़्यादा चेंज दिख रहा है कि मतलब आपको लगातार न्यूज़पेपर से या फिर ख़बरों से बहुत ज़्यादा अपडेट रहने की ज़रूरत है और ऐसा प्रेडिक्शन आप करके नहीं जा सकते कि आप अच्छा ही करेंगे।
जी सर।
वहाँ जाकर आप एक प्रेजेंस ऑफ माइंड लेके जाएं तो फिर आपका अपना एनालिसिस क्या है कि अब तैयारी को भी थोड़े बदलने की ज़रूरत है?
जी सर। सर मुझे ऐसा लगता है कि तैयारी दो तरह की हो सकती है। पहली तो आप कंटेंट जो है, जो Static है या Current Affairs है, उसके साथ एक अपडेटेड रहे। लेकिन दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो जो एग्ज़ाम लाइक एनवायरनमेंट में अगर आप पेपर दे रहे हो, क्योंकि वहाँ पे जाके आपको सोचना है। एक जैसे मुझे ऐसा लगता है कि Prelims हो, मेंस हो या पर्सनालिटी टेस्ट हो, हर एक पड़ाव एक पर्सनालिटी को ही जज कर रहा है सर, क्योंकि वहाँ पे जाके आपको सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में अगर आपने प्रैक्टिस किया है तो वहाँ पे जाके आपकी जो निर्णय की नीति होती है उसके बारे में आपको देखना पड़ेगा। फिर टाइम मैनेजमेंट एक बहुत अहमियत चीज़ होती है। बहुत बार ऐसे होता है कि पचास प्रतिशत या चालीस प्रतिशत क्वेश्चंस के सवाल आपको बिल्कुल ही ना पता हो, लेकिन वहाँ पे अगर हम डटे रहे, वहाँ पे आपने एलिमिनेशन स्किल्स इस्तेमाल की और थोड़ा बहुत कॉमन सेंस यूज़ किया, तो शायद बहुत सारे क्वेश्चंस बन पाते हैं। मुझे लगता है यही इम्पोर्टेंस है और Prelims हो या मेंस हो, दोनों में एग्ज़ाम लाइक एनवायरनमेंट में अगर आप जाके पढ़ रहे हो, जैसे मैं भी ये करता था कि Prelims हमेशा समर्स काफ़ी हॉट समर डेज़ में हुआ करता था, तो मैं बहुत बार टेस्ट फ़ैन बंद करके मैं लिखता था।
हम्म। हम्म।
तो वही है कि सर बहुत बार ऐसा भी हो सकता है कि कई क्लासरूम में एक ही फ़ैन हो और आपको वहाँ पे गर्मी महसूस हो, तो ये जो सिचुएशन है वो सिचुएशन में ढाल के आपको पढ़ना पड़ेगा और आपको वहाँ से प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी से आके ये आप कामयाबी पा सकते हो।
ठीक है, पूरी तैयारी के में और रिजल्ट में जो बेस्ट पार्ट रहा वो क्या रहा? रिजल्ट में तो मेरे ख्याल से इंटरव्यू रहा आपका बेस्ट पार्ट।
जी सर, सर बेस्ट पार्ट तो मेरे मेंस रिज़ल्ट के बाद जो इंटरव्यू तक का जो समय था वो काफ़ी बेस्ट पार्ट था, क्योंकि आ, वो एक अपॉर्चुनिटी देता है कि आप खुद ही के पर्सनालिटी को अच्छे से समझो। मैंने शुरू मतलब मेरा जो मेंस का रिज़ल्ट आया था उसके बाद ही थोड़ा सेल्फ एक्सप्लोरेशन शुरू किया था कि आ, मैं जानना चाहता था कि मैं किस टाइप का पर्सन हूँ, मैं आइडियल हूँ, प्रैक्टिकल हूँ, या आइडियल टू प्रैक्टिकल मैट्रिक्स में मैं कहाँ बैठ रहा हूँ। क्योंकि उसी वक्त मैंने ये एक चीज़ तो मेरे क्लियर थी कि अगर मैं आइडियल हूँ और मैं प्रैक्टिकल आंसर दे रहा हूँ तो शायद मैं फंस जाऊँगा, अगर मैं प्रैक्टिकल हूँ और बहुत ही आइडियल बातें कर रहा हूँ तो भी मैं फंस जाऊँगा। तो ये जो पूरी जर्नी थी जो मेरे मेंस के रिज़ल्ट के बाद और इंटरव्यू के डे तक, वो खुद को पहचानने की एक जर्नी थी और उससे मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ। काफ़ी लोगों से मिल पाया, काफ़ी खुद के मॉक्स इंटरव्यूज़ को अच्छे से देख पाया, एक डिलीवरी जो होती है उसको मैं अच्छे से देख पाया, DAF detail detail application form जो होता है उसका एनालिसिस कर पाया, और शायद ये जो मेहनत मैंने उस वक्त ली उसी के कारण मेरे इंटरव्यू में अच्छे मार्क्स आए, ऐसा मुझे लगता है।
आपके मार्क्स इंटरव्यू में 193 हैं, जो कि अपने आप में बहुत शानदार मार्क्स हैं।
जी सर।
तो अब एक एक करके एग्ज़ाम के अलग अलग फेज़ की स्ट्रेटजी पर बात कर लेते हैं।
जी सर।
ठीक है, सबसे पहले अगर मैं फेज़ वाइज बात करूं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है Prelims के बारे में बात करना। आपने Prelims में क्या स्ट्रेटजी रखी और Prelims में क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए?
सर मेरे इनिशियल प्रयास में मेरे भी Prelims के नंबर कम थे, आ, मैंने 85 के अराउंड मेरे नंबर थे, उसके बाद एक 140, 132 मेरे नंबर रहे हैं। तो Prelims में मैंने पास ईयर क्वेश्चन पे फोकस किया, पास ईयर क्वेश्चंस को सिलेबस के रिलेट करके वो जो एरिया से जो क्वेश्चंस आ रहे थे वो वो एरियाज़ को ज़्यादा एम्फेसिस दे के पढ़ा। दूसरी बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लिखे, सौ के करीब मैंने मॉक टेस्ट हर वक्त लिखे हैं, और मॉक टेस्ट का एनालिसिस काफ़ी इंपॉर्टेंट है सर, जिस पे एनालिसिस में काफ़ी पहलू है। पहला पहलू तो है कि आपकी एक्यूरेसी कितनी आ रही है, जैसे आप अटैम्प्ट कितने कर रहे हो उसमें से करेक्ट कितने आ रहे हैं। और मैं एक एक्सेल शीट बनाता था, उस पर ये सब चीज़ें लोड करता था, जैसे अटैम्प्ट करेक्ट इनकरेक्ट, और आ, हर एक क्वेश्चन को मैं एक थोड़ा एनालिसिस करता था कि मैंने क्या लॉजिक इस्तेमाल किया वहाँ पे आंसर तक पहुँचने के लिए और क्या सही आंसर रहा। तो इससे दो चीज़ें होती है कि एक तो आ, एक लॉजिकल फ्लो से आप एलिमिनेशन स्किल डेवलप करते हो, और दूसरी बात यह है कि आप मिस्टेक्स को मिनिमाइज़ कर सकते हो। बहुत बार ऐसा होता है कि Prelims में even if you minimize your mistakes you will move closer to the good score. So यही सर मेरा Prelims के बारे में स्ट्रैटेजी रहा है।
Prelims में जैसे एक बड़ा पोर्शन Current Affairs का है इस समय, Current Affairs को लेकर क्या ऐसे स्ट्रेटजी रखते हैं लोग, या आपने क्या रखा था?
जी सर। सर सर Current Affairs के लिए न्यूज़पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मंथली मैगजीन वगैरह भी आती है, मैंने भी रिफ़र की थी। uh, लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे ऐसे लगती है कि जो भी करंट इशू चल रहे हैं उसको अगर uh, आप इंक्विजिटिव माइंड से थोड़ा और क्यूरियस माइंड से अगर देखो, वो इश्यूज़ के अलग अलग डायमेंशंस को आप uh, थोड़ा सर्च करके या इधर उधर पढ़ के अगर आप कवर कर लेते हो तो मुझे लगता है कि वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि इशू एक चल रहा रहता है लेकिन वो इशू को डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता, किसी इनडायरेक्ट क्वेश्चन से वो इशू को Current Affairs के क्वेश्चन थ्रू कवर कर किया जा सकता है। तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है सर।
ठीक है, और जैसे Current Affairs हम पढ़ते हैं उससे आजकल Static पार्ट से भी क्वेश्चंस खूब पूछे जाते हैं।
जी सर।
जैसे इस बार के exam में संगम साहित्य के संगम काल के बारे में एक क्वेश्चन आया था जो कि प्रेडिक्शन में था, क्योंकि तुलकापियम का हिंदी अनुवाद आया था तो उससे एक प्रेडिक्शन था कि संगम काल से क्वेश्चन आ सकता है।
जी सर। जी सर। जी सर।
तो आपने कुछ इस तरह से एनालाइज किया है चीज़ों को कि कैसे Static पोर्शन को भी थोड़ा अटैच करके पढ़ें?
सर जो जो Current Affairs में आता था, पर्टिकुलरली आर्ट एंड कल्चर हो, मेडिवल इंडिया हो या पॉलिटी हो या इंटरनेशनल रिलेशंस के ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह हो, तो उसमें जो करंट इश्यूज चलता है तो उसका तो Static पार्ट आपको कवर करना बहुत इम्पॉर्टेंट है। क्योंकि बहुत बार जैसे मैंने बताया कि Current Affairs के इशू में डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं आते, बट उसका जो Static रिलेशन रिलेटेड पोर्शन है उससे क्वेश्चन बनते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है सर।
ठीक है, और मेंस के लेवल पर अगर बात करें, पेपर वन, पेपर टू, पेपर वन से शुरू कर लेते हैं, क्या कुछ खास टिप्स देना चाहेंगे आप?
जी सर। सर जी एस वन के लिए सोसाइटी एक काफ़ी इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है जो जिस पे काफ़ी इनोवेटिव क्वेश्चंस आ रहे हैं और उसके ऊपर आपको नोट्स तो होते ही है, लेकिन एक एग्जांपल डालने की इम्पोर्टेंट है मुझे लग रहा है, क्योंकि हर आपको वो सोसाइटल चेंजेस को वो एग्जांपल से पोर्ट्रे करना होता है। उसके अलावा हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में भी जो करंट इवेंट्स हो रहे हैं उसके बारे में क्वेश्चंस आते थे, जैसे इस बार भी वोल्केनो पे क्वेश्चन आए थे। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो करंट इवेंट्स चल रहे हैं उसको Static के साथ रिलेट करके एग्ज़ाम्स का कोई एग्जाम्पल्स की कोई रिपोजिटरी अगर आपके पास हो तो हमेशा आपको आर्ग्यूमेंट्स को स्ट्रेंथन करने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। ये रहा जी एस वन के लिए। जी एस टू के लिए भी सेम सर, जो इश्यूज चल रहे हैं पॉलिटी में हो, इंटरनेशनल रिलेशंस हो, उसी में से क्वेश्चंस बनते हैं। लेकिन क्वेश्चन जो आते हैं वो सिलेबस के जो टॉपिक है उसके ऊपर आता है। तो मेरी तो यही आ, मेरी यही रणनीति थी कि पहले जो जो एक एक टॉपिक है उसको एक एक पेज पे या दो दो पेज पे नोट्स बनाया जाए, क्योंकि क्वेश्चंस तो डायरेक्टली इशू से नहीं आएँगे बट की बल्कि सिलेबस के टॉपिक से आएंगे। तो ये मेरा इम्पोर्टेंट वो था। जी एस थ्री में भी sir economy, environment, disaster management, security ऐसे एंगल्स होते हैं, लेकिन फिर मैं ये चाहूँगा, मैं ये कहना चाहूँगा कि एग्रीकल्चर एक टॉपिक है, उसमें भी काफ़ी सब टॉपिक्स है, लाइक फूड प्रोसेसिंग हो, एग्रीकल्चर ट्रांसपोर्टेशन एंड मार्केटिंग हो। तो इस अगर टॉपिक्स को स्पेसिफिक अगर आपके पास नोट्स हो तो वो काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि मैगजीन्स हो या न्यूज़ हो वो इकोनॉमी के काफ़ी इश्यूज़ कवर करते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि वो इश्यूज़ का सिलेबस से कोई रिश्ता नहीं है, लेकिन जो क्वेश्चंस आते हैं वो सिलेबस के टॉपिक से ही आते हैं। जी एस फोर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इंटरेस्टिंग पेपर है, क्योंकि उस पर आपके वैल्यूज़ पोर्ट्रे हो जाते हैं और बहुत बार ऐसा होता है कि केस स्टडीज़ में भी आपको काफ़ी इनोवेटिव तरीके से सोचना पड़ता है, थोड़ा प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग भी डालना पड़ता है, और वो जो रोल में, वो जो किरदार केस स्टडी में पूछा गया है वो किरदार में आपको डाल के वो सॉल्यूशंस आपको देने पड़ते हैं, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। उसके लिए अगर पहले से थोड़ा प्रैक्टिस किया जाए, थोड़े केस स्टडीज़ पहले से सॉल्व किया जाए, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैल्यूज़ में भी मैं ये कहना चाहूँगा कि एग्जाम्पल्स का जो अहमियत है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अलग अलग एग्जाम्पल से अगर आप वो क्वेश्चंस को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो एक एनरिचमेंट आ जाती है क्वेश्चंस में और आपकी जो बात है वो काफ़ी आसानी से एग्जामिनर तक पहुंचती है। तो यही मेरी स्ट्रैटेजी थी।
ठीक है, और एसे में इस बार आपका बहुत अच्छा रहा ना? एसे में आपके कितने मार्क्स थे एसे में?
जी सर। ऐसे में सर मेरे 131 मार्क्स थे।
131 में थे। तो एसे को लेकर आजकल बहुत एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक्स आ रहे हैं, कैसे उसको हैंडल करें?
जी सर। सर ऐसे में पिछले दो तीन साल से फिलोसॉफिकल एसेस काफ़ी आ रहे थे, तो इस बार भी मैंने फिलोसॉफिकल एसेस के लिए काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस की थी। आ, सर उसमें आ, दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ है कि आपका इंटरप्रिटेशन, अगर आपका इंटरप्रिटेशन सही है और वो इंटरप्रिटेशन को आप पहले ही अच्छी तरीके से वहाँ पे प्रेजेंट कर रहे हो तो बहुत अच्छी संभावना है कि आपको अच्छे मार्क्स आएंगे। क्योंकि फिलोसॉफिकल एसेज में ये हो सकता है, ये बहुत बार होता है कि इंटरप्रिटेशन ही काफ़ी गलत ले लेते हैं, तो आगे जाके पूरा ऐसे जो है वो गड़बड़ हो जाता है।
गड़बड़ हो जाता है।
दूसरी बात है अलग अलग व्यू पॉइंट से, अलग अलग पर्सपेक्टिव से आप अगर वो ऐसे लिख रहे हो और जो आप एग्जाम्पल्स आप, आप जो ऑब्जर्व कर रहे हो चीज़ें आपके इर्द गिर्द, उसको वो स्टेटमेंट से रिलेट करके वो स्टेटमेंट को इधर प्रूव करने या डिसअप्रूव करने में अगर आप यूज़ करते हो और आपका फ्लो एक अच्छा रहता है, आप इजी छोटे छोटे सेंटेंस, छोटे पैराग्राफ में अगर आप आपका ऐसे रिप्रेजेंट होता है तो वो ऐसे दिल पे एक असर कर देता है एग्जामिनर के और आपको नंबर आते हैं। तो यही मेरी स्ट्रैटेजी रही ऐसे के लिए।
ठीक है, पूरी तैयारी में आपने इंटरनेट से कितनी मदद ली?
इंटरनेट का क्या रोल रहा आपकी पूरी तैयारी में?
सर इंटरनेट का महत्व तो काफ़ी था क्योंकि आ, मैं न्यूज़पेपर भी इंटरनेट पे पढ़ता था। उसके बाद जो Current Affairs जो होते थे वो भी इंटरनेट से ही फॉलो करता था। कभी कभी ऐसा फेलियर्स के वक्त थोड़ा सा डीमोटिवेशन डीमोटिवेटेड टाइप लगता था तो यूट्यूब पे जाके थोड़ा मोटिवेटेड टॉक्स और स्पीचेस देखता था। इंटरव्यूज़ के लिए भी मैंने काफ़ी अच्छी जो पर्सनालिटीज़ है सिविल सर्वेंट्स है उनके भी इंटरव्यूज़ मैंने देखे थे। थोड़ा प्रैक्टिस भी की थी कि वो जैसे बात कर रहे हैं वैसे हम थोड़ा बहुत सीख ले उनसे कॉन्वर्सेशन स्किल्स। तो इंटरनेट के बिना तो मेरी जर्नी <laughs> काफ़ी अधूरी होती और शायद इस मुकाम तक मैं ना पहुंचता।
ठीक है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट टेस्ट जो होता है, जिसे हम एक समय तो मिलता है कि मेंस का आपका रिजल्ट आ गया और आपका इंटरव्यू का डेट मिल गया, उसके बीच में हम बहुत सारी चीज़ों को तैयार करते हैं।
जी सर।
बट कहते हैं कि पर्सनालिटी टेस्ट, पर्सनालिटी डेवलपमेंट और इंटरव्यू की तैयारी बेसिकली आपकी बहुत पुरानी है।
जी सर।
धीरे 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 आप अपनी पर्सनालिटी को ग्रूम करते हैं।
जी सर।
आपने अपने इंटरव्यू में ऐसा महसूस किया कि आपने धीरे धीरे खुद को बहुत पहले से तैयार किया है और वो काम आया हो आपके पास, आपके टेस्ट में?
मेरे ख्याल से पर्सनालिटी टेस्ट में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो जो आपने बताया उसी चीज़ को परख के देखने की एक कोशिश और एक प्रयास होता है। और मुझे लगता है कि वहाँ पे वो पैनल चेयर मेंबर्स के सामने मुझे नहीं लगता कि आप कोई आर्टिफिशियल चीज़ें कर सकते हैं। जो आपका दिल में है वो बात वहाँ पे उतर आती ही है। तो वही है, एक अपॉर्चुनिटी होती है कि आपने जो पर्सनालिटी जो इतने साल आपने डेवलप की है उसको एक प्रेजेंट करने की। और मेरे इंटरव्यू में भी ऐसा ही हुआ। आ, कुछ क्वेश्चन जो है मुझे लगा था कि इकोनॉमिक्स का मेरा बैकग्राउंड है, इकोनॉमिक्स का ऑप्शनल है तो इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन आएंगे, बट काफ़ी कम क्वेश्चन थे जो इकोनॉमिक पे थे। कुकिंग मेरी हॉबी थी तो कुकिंग पे काफ़ी डिटेल में चर्चा हुई, काफ़ी अलग अलग क्वेश्चंस मुझे पूछे गए।
कुछ क्वेश्चंस याद हैं आपको कुकिंग से कैसे इंटरेस्टिंग सवाल पूछे गए?
जी सर। जी सर। कुकिंग में सर आ, मुझे पूछा गया था कि आप कौन से क्यूजीन प्रेफर करते हो कुक करना, तो बल्कि मैं मालवण से हूँ तो मालवणी क्यूजीन मेरा प्रेफरेंस था। उसमें मुझे पूछा गया कि अलग अलग डिशेस की प्रिपरेशन आप कैसे करोगे। उसमें मुझे मैंने बोलते वक्त ये कहा था कि ट्रेडिशनल प्रोसेसेस जो होते हैं जैसे सिलबत्ता है वो मैं प्रेफर करता हूँ इंस्टेड ऑफ मॉडर्न जो टेक्निक्स होते हैं मिक्सर ग्राइंडर या, तो उस पर मैंने जवाब दिया था कि जो हम मिक्सर ग्राइंडर जो यूज़ करते हैं वो फ्लेवर को म्यूट करता है क्योंकि हीट होता है और ग्राइंडिंग एक्शन होता है तो ग्रेन काफ़ी श्रेडेड हो जाता है। बल्कि जब हम ट्रेडिशनल प्रोसेसेस लाइक जैसे सिलबत्ता यूज़ करते हैं तो सिलबत्ते से प्रेसिंग एक्शन होता है तो ग्रेन फ्लैटर हो जाता है, फ्लेवर्स रिलीज़ हो जाते हैं और टेक्सचर उसका जो होता है एक टंग पे अलग आता है जिसके हिसाब से टेस्ट एनहांस होती है। तो ऐसे काफ़ी डिटेल क्वेश्चंस हुए वहाँ पे, डिटेल आंसर्स भी हुए और काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन वहाँ पे बिल्ड हुआ। तो मुझे लगता है कि उसके वजह से जो
चलिए, मतलब इसका मतलब एक और है कि आपने अपने हॉबी से रिलेटेड ये सारे सवाल पहले से सोचे होंगे। जैसे आपने कुकिंग में बताया कि हॉबी है कुकिंग, तो ये एक्सपेक्टेड सवाल है कि आप क्या इसमें प्रेफर करते हैं, बनाना या खाना।
जी सर। जी सर।
और फिर आपने उसका कारण भी देखा है कि सिलबट्टा अगर मैं यूज़ करता हूँ तो उसके, उस पर भी क्रॉस क्वेश्चन आ सकता है कि क्यों करते हैं।
जी सर। पहली बात तो यह है सर, कुकिंग मैं काफ़ी दिल से पैशनेटली फॉलो करता हूँ, तो उस पर छोटी छोटी चीज़ों पे मेरा ध्यान रहता है और इतना इंटरेस्टिंग चीज़ है कुकिंग की काफ़ी इन मॉड मतलब हम मॉडर्न डे टर्म में कहते हैं हैक्स है, तो काफ़ी हैक्स है उसमें और काफ़ी फ्लेवर एनहांसमेंट के लिए काफ़ी ऐसे तरीके हैं जो मैं मेरी नानी, मेरी माँ उनके से, उनके साथ सीखता था। तो ये तो मेरा पैशन रहा है और मैं खुश था काफ़ी क्योंकि वो पैशन जो है मेरा उस पर ही क्वेश्चंस बने।
बहुत सारे एस्पिरेंट पूछते हैं कि हॉबी को लेकर किस तरह से तैयारी की जाए इंटरव्यू के लिए, तो हॉबी को लेकर भी कोई स्ट्रेटजी होती है कि अपने डैफ के पार्ट्स में हॉबी को भी तैयार करें ठीक से?
सर मुझे लगता है कि अगर हॉबी को आप दिल से परस्यू कर रहे हो, ना कि बस इंटरव्यू में, इंटरव्यू के लिए, बट इंटरव्यू से पहले भी और इंटरव्यू के आगे आगे भी आपके साथ अगर वो हॉबी रहती है तो एक दिल से एक कॉन्वर्सेशन आप उस पर कर सकते हैं। आपको उस पर बात करने में एक दिलचस्पी होगी और सुनने वाले को भी दिलचस्पी होगी कि उस पर कॉन्वर्सेशन किया जाए। तो मुझे लगता है कि जो हॉबी आप चाहते हो परस्यू करना, उसको दिल से परस्यू करना ही एक तरीका है कि आपके <laughs> इंटरव्यू में आपके अच्छे नंबर आए और इंटरव्यू में, क्योंकि वही बात है जो आप दिल से वहाँ पे बोल सकते हो। अगर आपने एक चीज़ ना की हो तो आप ऐसे आर्टिफिशियली वहाँ पे जाके तो नहीं बात कर सकते। तो यही मुझे लगता है कि इम्पोर्टेंट है। अगर आपने दिल से कोई हॉबी फॉलो की है तो ज़रूर उसका मेंशन कीजिएगा, बट अगर आपने कोई हॉबी नहीं फॉलो की है तो दो महीने में एक हॉबी को आ, सीखना और वो जी सर कहना तो वो काफ़ी मुश्किल है।
उसको फिर हॉबी कह भी नहीं सकते।
तो वही है सर, अल्टीमेटली तो जो आ, हम हमारा जो आ, एक आप सच्चे हो या नहीं, सच्चाई की भी एक टेस्ट है जो इससे हो जाती है सर।
चलिए, आपने पांच अटेम्प्ट्स लिए हैं और मैं चाहूँगा कि आप उन लोगों को बताएं जो लोग फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए जा रहे हैं और उनके दिमाग में कई बार ये एक स्थिति बनती है कि ये तैयारी बहुत लंबी है, बहुत लंबा समय लगने वाला है, जबकि ऐसा निश्चित तौर पर नहीं कहा जा सकता। हो सकता है फर्स्ट अटेम्प्ट में कोई निकल जाए, सेकंड अटेम्प्ट में निकल जाए, कुछ कारण रहते हैं जिसमें कुछ ज़्यादा समय लग सकता है।
जी सर।
उन दोनों लोगों के लिए अगर दो तरह के एस्पिरेंट्स के लिए अगर कुछ बताना हो, पहला ये कि जो लोग शुरुआत करने जा रहे हैं उनके दिमाग में ये बना हुआ है कि इसमें तो बहुत लंबा समय लगेगा, चार पाँच साल लग जाएगा।
और दूसरा वो जो लोग तीन चार साल बिता चुके हैं और अब उन्हें लग रहा है कि अब छोड़ देना चाहिए, मुझसे होगा नहीं, तो उन दोनों तरह के लोगों के लिए कुछ बातें बता पाएंगे आप?
जी सर। जी सर। सर पहले प्रयास में जो बच्चे होंगे उनको मुझे ये कहना है कि अ, पहले प्रयास हमेशा बेस्ट प्रयास कहा जाता है, क्योंकि काफ़ी फ्रेश आइडियाज़ रहते हैं, नई नई सब्जेक्ट्स आप पढ़ रहे होंगे तो काफ़ी इंटरेस्ट से वो दिलचस्पी से आप वो पढ़ते हो और आइडियाज़ काफ़ी फ्री फ्रेश फ्लो हो जाती है जो आंसर राइटिंग में भी दिखा देख दिखा सकते हैं। तो वो मुझे इम्पोर्टेंट लगता है। तो पहले प्रयास में ही अगर काफ़ी हार्ड वर्क करके अगर आ, सब प्रिपरेशन करते हैं तो मुझे लगता है कि बिल्कुल ही उम्मीद तो बनती है कि आपका सिलेक्शन पहले ही प्रयास में हो जाए। लेकिन सर जैसे इतना कॉम्पिटिटिव exam है तो फेलियर हमेशा एक ऑप्शन तो रहता ही है। तो जो तीसरे या दूसरे या तीसरे या चौथे अटेम्प्ट में है तो उनके लिए मुझे ये कहना है कि अगर आपने थोड़ा असेस किया हो आपकी मिस्टेक्स को और मिस्टेक्स को लिख लिख लिया हो और थोड़ा उसके इम्प्रूवमेंट के लिए स्कोप के लिए आप थोड़ा ढूंढा हो तो मुझे लगता है कि आगे जाके ये आसान होता है।
निराश होने की उसमें ज़रूरत नहीं है।
जी सर। जी सर, लेकिन उसमें मैं और एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जैसे मैंने खुद ने मैंने मास्टर्स किए रखा था, तो मास्टर्स करते वक्त जो प्लेसमेंट्स आई थी वहाँ पे मैं अपीयर हुआ था, तो उससे अगर आप प्लान बी, अगर आप तीसरे चौथे अटेम्प्ट में हो और अगर प्लान बी के बारे में सोचते हो, मैं ये नहीं कहूँगा कि प्लान बी में आप जाओ, अगर अ, कुछ कंपल्शंस है तो आप वो नौकरी या जॉब जो वॉटेवर जो है वो आप ले सकते हो, बट उसके बारे में सोचना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने ये खुद से किया था जब मैं तीसरे अटेम्प्ट में था, तब मैंने सोचा था कि एज अ लाइफ मैं at the age of twenty five, at the age of thirty five, at the age of forty five मैं खुद को कहाँ देख रहा हूँ, वो चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। काफ़ी विशियस साइकिल हो जाता है वरना आप प्रयास देते जाते हैं देते जाते हैं, लेकिन आपका जो यूथ है उसके जो काफ़ी इम्पोर्टेंट एज है वो इसमें निकल जाता है। तो अगर आप प्लान बी आपका उसके बारे में आपने सोचा हो तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि plan B it's like a parachute. अगर आपको लग रहा है कि आपका जो ग्राउंड पे हिट है वो काफ़ी हार्ड होने वाला है तो आपको प्लान बी लेके बाहर जाना ही काफ़ी सही रहेगा। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पहले ही पैराशूट खोल दिया जाए, क्योंकि अगर पहले ही आपने प्लान बी में ज़्यादा सोच लिया तो इसमें प्रयास आप उतने अच्छी तरीके से मेहनत नहीं कर पाओगे, आपका टाइम।
हाँ, सही बात। पैराशूट को भी ऐसा हथियार बना के रखे कि सही समय पर काम आए, अदरवाइज नुकसान हो सकता है।
जी सर, जी सर, जी सर, जी सर।
ठीक है, हाइपोथेटिकल एक सवाल है, अगर मान लीजिए अभी आप सेलेक्ट नहीं होते, सिक्योर नहीं करते अपने पोजीशन को, तो फिर आपने सोचा था किस फील्ड में जाने के लिए?
हम्म, हम्म। सर मैं मेरा इकोनॉमिक्स का बैकग्राउंड रहा है और मैं मास्टर्स भी अभी कर रहा हूँ, तो शायद मैं कंसल्टेंसी में जाता, कंसल्टेंसी में जाके आ, वहाँ पे एक्सप्लोर करता कि वो करियर कैसा है। और सर वही सर।
ठीक है रोहन, मेरे ख्याल से सारी बातों पर हमने चर्चा कर ली है, फिर भी अगर कुछ बात ऐसी रहती है जो आप शेयर करना चाहते हो स्टूडेंट्स के साथ इस प्लेटफॉर्म से, तो ज़रूर कीजिए।
जी सर। जी सर। मैं ये कहना चाहूँगा दो चीज़ें काफ़ी इम्पोर्टेंट है। एक तो हर एक प्रयास में आपको सिंपल रहना है। जैसे मेंस आंसर राइटिंग है, पर्सनालिटी टेस्ट है, सिंप्लिसिटी इज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है सर। जैसे और वो सिंप्लिसिटी जो है वो काफ़ी हार्ड अर्नड है, वो ऐसे ही आती नहीं है सर। तो एक गज़ल भी है सर कि लोग ये नहीं देखते कि कितनी है रियाजत किसी की, लोग आसान समझ लेते हैं आसानी को। तो दैट इज़ इम्पोर्टेंट कि सिंपल रहो और जो है साफ़ सुथरा रखो, आंसर हो या आपका प्रेजेंटेशन हो, तो मुझे लगता है कि कामयाबी तो मिलती है।
क्या बात।
और सर फेल्योर्स, मेरा सक्सेस तो एक है, लेकिन बाकी जो चार है वो फेल्योर्स है। तो मुझे लगता है कि फेल्योर्स के वक्त भी आपको थोड़ा खुद को संभलने का मौका दो और सोचो अच्छी तरीके से। अगर आपको, आप जी जान से अगर ये मेहनत करते हो और थोड़े आपके मिस्टेक्स को एनालिसिस करके उसमें इम्प्रूव करना चाहते हो तो ये मुमकिन है sir.
Thanks a lot Rohan, आपने इतनी बातचीत की और अच्छी बातचीत की, उससे ज़रूर जो लोग देख रहे होंगे इस प्रोग्राम को उनको फ़ायदा मिलेगा।
Ji sir.
बहुत बहुत शुक्रिया इतना समय देने के लिए और आपको आपके भविष्य के लिए, फ्यूचर के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं, best wishes.
Thank you sir, thank you,
तो इस प्रोग्राम में इतना ही रखते हैं, फिर अगले एपिसोड में फिर किसी टॉपर के साथ बैठेंगे round the table with toppers में और आपको अच्छी अच्छी बातें बताएंगे, उनके एक्सपीरियंस वर्ल्ड से कुछ ऐसी बातें निकालेंगे जो आपके एक्सपीरियंस वर्ल्ड में काम आएंगे। तो बहुत शुक्रिया, नेक्स्ट एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।
thank you.
Good afternoon, sir. My name is Priya Gupta and I'm in the evening batch of StudyIQ classes. I really like the online class as polity is going on in the class right now and sir has provided PPT which is very beneficial to make notes, and if I ever have a doubt then my mentor Om Dwivedi sir solve it through call or message, and I am very blessed to have educator and mentor like them. And one thing which I want to add is that there should be, uh, ranking in the test. So thank you, sir.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।